अब नमस्कार दोस्तों स्वागत अच्पिता इस नए वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं शेवलिंग स्मोग फांटेन जो की हमें यहां पर एमसील यूज की है आप यहां पर चाहें तो खले भी यूज कर सकते हैं लेकिन हम ज्यादा तर अप एमसील से ही बनाते हैं तो यह एमसील है 90 ग्राम की जो की हमें 30 रुपए की मिल जाएगी मार्केट में बहुत ही असानी से और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि यह कहां पर मिलेगी तो यह आपके जो हाड़वेर की शॉप होती है आपके नजदी की वहां पर मिल जाएगी तो आप लोग इसे परिशान मत हुई यह हर जगा मिल जाती है और हमें इसको कुछ इस तरह से मिलाना होता है इसके अंदर दो मेटेरियल निकलते हैं एक होता है रेजिन और दूसरा होता है हाड़नर जब हम इन दोनों कमपॉंड को मिक्स करते हैं तब हमारा यह जो एमसील अइसे ही रग दिया था मिला कर छोड़ दिया था और इसके बाद में हम आ अपना जो मॉडल है वो बनानट तरहत करेंगे और यहां पर दोस्तों हमने जो एक जो शीलिंग है वह च्छोटा सा उपर बना दिया है पहले और उसके बाद में दोस्तों हमने यहां पर जो बेस बनाने के लिए एक पतली जैसे हम बना रहे हैं गुल और इसको भी बनारेंग अपने हाथों से और यह msil दोस्तों आपके हाथों में चिपकती है तो आप इसके लिए थोड़ा सा पानी या फिर तेल यूजुर सकते हैं अपने हाथों में लगा कर लिए जिससे कि msil आपके तेरी में नहीं चिपकेगी और आपका मुझो मॉडल आप बना रहे हैं वो बहुती अच्छा बनेगा और इस तरह से फ्रेंट्स उसके बाद में हमने थोड़ा सा एमसील लिया है और यहां पर हम लंबा लंबा इस तरह से बनाकर इसको राउंड कर देंगे इसको हम एक रिंग जैसा बनाएंगे एक छली टाइप का और यह हम जो इसके उपर मटकी बनाने वाले हैं शिवलिंग के उपर वो मटकी का मुझो होगा और उसके बार में दोस्तों जितना भी बचा हुआ हमारे पास एमसील है उसको ले लेंगे बस थोड़ा सा एमसील निकाल के रख देंगे जिससे की हम आगे चलके मटकी बनाएं तो यहां पर जो जो शिवलिंग का आधार होता है वो हम तयार कर रहे हैं आपको ऐसे ही बिल् काहumu ने देखा होगा तो शायद आप लोगों को पता होगा और यह वाला तरीका सबसे ज्यादा आसान हमें लगता है और इससे बनाना बहु nhất आसान है और इसको बनाने के कई तरीके हैं लेकिन सबसे आसान यही तरीका है तो आपने देखा दोस्तों लेंट थोड़ा सा पा बनाते रहेंगे और लगबग अब यह बन चुका है जितना बड़ा में बनाना है और अब यहाँ पर फ्रेंट्स हम इसमें जो जलाधारी होती है वो बनाएंगे तो इस तरह से हमने आगे की और नोक निकालती है हलकी सी और जो साइडे होती है वो उठा देंगे जिस तरह से सिवलिंग में होती है और इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी अभी जो एमसील है वो थोड़ी सी गीली है जिसे की हमारा जो सीबलेंगे वो सही से नहीं बन रहा है हम मोड रहे हैं लेकिन वो मोड नहीं रहा है इसलिए दोस्तों आपको थोड़ी देर एमसील को रेस्ट देना है और इसमें समय ज़्यादा लगता है बनाने में तो आप लोग धीरे से धहरे रखके बनाईएगा तो आपका बहुती जल्दी बन जाएगा और जो यह हमने प्लेट बनाई थी नीचे स्टैंड यह हम इसे के ऊपर रख देंगे उससे पहले हम थोड़ा सा और सही कर लें जिससे की इसकी शेप में कोई दिखत ना हो क्यूंकि यह रखने के बाद थोड़ा सा मुड़ जाएगा इसको सही करते रहना होगा हमें थोड़ी देर तक लगबग 10-15 मिनट तक इसको प्रेट कर देंगे और उससे पहले यहां पर हम बनाएंगे मटकी तो यहां पर हमने थोड़ा सा पानी यूज किया है हलका सा अपने हाथों में लगा लिया जिससे की एमसिल चिपकेना और लगाने के बाद में फ्रेंस यहां पर देख सकते हैं कि किस तरह से हम अंगोठे औ और इसमें भी थोड़ा सा समय लगेगा तो और एमसिल को भी सूखने में लगबाग आधे गंटे लग जाते हैं तो आधे गंटे में ही यह सारा आपको काम करना होगा उसके बाद में आप इस एमसिल को तोर मड़ोर नहीं सकते हैं यह सूख जाएगा बिल्कुल पत्थर के जैसा हो जाएगा, तो यहाँ पर फ्रेंट जैख सकते हैं कि हमने इस तरह से बना लिया है, और इसके जो उपर का हिस्सा है, मुह इसका, उसे हम थोड़ा-थोड़ा से दबा-दबा के छोटा करेंगे, और यह जो हमने रिंग बना के रखा था छल्ला, और यह छल्ला हम इस त पग जाएं, और यहाँ पर फ्रेंट जैख सकते हैं, यह मटकी फुरी बनकर तयार हो चकी है, और अभी हमारा जो शीवलिंग है, वो अदूरा है, उसको हम बनाएंगे, उससे पहले हम यहाँ पर मटकी में हम सुराग कर लेंगे, उपर से आपको नीचे की और सुराग करना करेंगे, क्योंकि यह भी लगबग 10 मेंट का समय हो चुका है, और अब यह आखरी स्टेज में हैं, इसके बाद दोस्तों हम इसमें ज्यादा सुधार नहीं कर पाएंगे, और जो हमने शीवलिंग बनाके रखा था वो इसके बिल्कुल सेंटर में रख देंगे, और उसके ब रख किया यहाँ रंखे में में अपने जो पिछले कई वीडियो में यहाँ पे एमसील से ही हमने को इसका इस्टेंड बनाया था और हम इसको सेट कर देंगे, एकदम सेंटर में उपर, शीवलिंग के उपर, और इसे के मटकी हम उपर रखेंगे, और आपको बस यह ध्यान देना है कि मटकी जहां पर रखें, वो बिल्कुल बीचो बीच में शीवलिंग के आए, कुछ इस तरह से, और यहां पर फ्रेंट्स करने के बाद इसको लगबग 10 मिनट हम इसको सुखाएंगे, और सुखाने के बाद में इस पर हम थोड़ा सा और काम करेंगे, जिससे कि हमारे जो यह शीवलिंग है, इसमें और भी ज़्यादा शाइनिंग आ सके, चमाक आ सके, जो की देखने में बहुत ही ज़्यादा प्र मिनट हो चुके हैं, और अब यहाँ पे हम शाइनिंग के लिए यूज़ करेंगे, वार्निश, तो यह है दोस्तो वार्निश, यह क्लियर वार्निश है, आपको यह हलकी सी ब्राउन कलर की दिख रही होगी, लेकिन दोस्तो यह एक दम क्लियर वार्निश है, इसमें थोड़ा मॉडल पे अपने शीवलिंग पे इस तरह से पूरे वार्निश कर देंगे, और उसको सुखा लेंगे, और सुखाने के बाद में फ्रेंड्स हम यहाँ पे ऊपर से इसमें जो मटकी में यह स्वास्तिक के निशान बनाएंगे, स्वास्तिक चिन और जो शीवलिंग पे है, व पिछले वीडियो में वाइट का इस्तमाल किया था और यहां पर दोस्तों यहां पर तिरपॉंड हम बना रहे हैं शिव लिंग के उपर यहां पर देख सकते हैं दोस्तों शाइनिंग कित्ती जबरदस्त हो चुकी है किता ही अच्छा लग रहा है मारा मॉडल देखने में और प्रेंड जो लास्स स्टेप है हमारा स्मोग बनाने का जो बैक ऋपर जाने की बज़ाए नीचे जाता है उसको बनाने के लिए हमने यहां पे धूबत्ती का इस्तिमाल किया है यह दोस्तों पूजा वाली दुकानों पे मिल जाएगी जहां पे फूजा का सामान मिलता है वह भी हम इस तरह से नुकीली चीज लेकर उसके अंदर एक खोकला सा होल कर देंगे और यह होल आर पार नहीं होना चाहिए दोस्तों हम हर वीडियो में बताते हैं और उसके बाद में इसको जला देना है तो यह फोल जो है आर पार नहीं होना चाहिए क्यूंकि उसको बहुत सारे के बाद यह इस तरह से स्मोक देना शुरू कर देगा तो आप लोग पताईए कि आपको कैसा लग रहा है उम्मिद करते हैं बहुत ही अच्छा लगा